दोस्तों ipl दो हज़ार बाईस के प्लेयर ड्राफ्ट की डेट अनाउंस हो चुकी है। बी सी सी आई ने एक डेट कंफर्म कर दी है। वहीं टोटल दो घंटों तक जहां प्लेयर ड्राफ्ट चलने वाला है, तो वहीं तीन तीन प्लेयर जो दो टीमें खरीदने वाले वो कितने करोड़ खर्च कर सकती है, वहीं कौन सा चैनल है जो लाइव टेलीकास्ट करने वाला, मोबाइल में आप कैसे देख सकते हो, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों आप मुझे इंस्टाग्राम Telegram पे फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट। तो पहले जो डेट अनाउंस हुई थी वो थर्टी फर्स्ट दिसंबर थी। थर्टी फर्स्ट दिसंबर को प्लेयर ड्राफ्ट होने वाला था, लेकिन अहमदाबाद की कुछ इशू के चलते इस डेट को पोस्टपोन कर दिया गया। अब नई डेट अनाउंस हो चुकी है। नई डेट है नाइन जनवरी। जी हाँ, नाइन जनवरी को ipl दो हज़ार बाईस का प्लेयर ड्राफ्ट होने वाला है। इसमें दो टीमें टोटल पार्टिसिपेट करने वाली है। एक टीम लखनऊ है तो दूसरी टीम अहमदाबाद। ये दो टीमें ipl दो हज़ार बाईस के प्लेयर ड्राफ्ट में हिस्सा लेने वाली है। दोनों ही टीमें अपने तीन तीन प्लेयर खरीद सकती हैं। तीन तीन प्लेयर के ऊपर टोटल तैंतीस करोड़ रुपए खर्च कर सकती है। यानी कि एक टीम के पास तैंतीस करोड़ रहेगा तो वहीं दूसरी की टीम के पास भी तैंतीस करोड़ रहेगा। तैंतीस करोड़ से ज़्यादा ये दोनों टीमें खर्च नहीं कर सकती। उसी तैंतीस करोड़ में अपने तीन प्लेयर खरीदने होंगे प्लेयर ड्राफ्ट में। वहीं अगर हम टाइमिंग की बात करें तो कितने बजे प्लेयर ड्राफ्ट होने वाला है, तो शाम को साढ़े पाँच बजे से लेकर साढ़े सात के बीच में प्लेयर ड्राफ्ट लाइव टेलीकास्ट आने वाला है। वहीं अगर हम लाइव टेलीकास्ट की बात करें कौन सा चैनल है जो लाइव टेलीकास्ट करने वाला है, तो लाइव टेलीकास्ट आपको स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क के जरिए लाइव टेलीकास्ट देखने को मिल जाएगा। Star Sports Network live telecast करने वाला हूं। अगर आपको मोबाइल में देखना तो मोबाइल में आप हॉटस्टार के जरिए लाइव स्ट्रीमिंग देख सकते हो। Disney plus Hotstar live streaming करने वाला है। वहीं आपको बता दूं जहां लखनऊ टीम अपने लगभग तीन प्लेयर कंफर्म कर चुके हैं, तो वहीं हेड कोच भी अनाउंस कर दी है। मेंटर के रूप में गौतम गंभीर लखनऊ टीम में शामिल हो सकते हैं। वहीं अहमदाबाद टीम भी हेड कोच के तौर पर bowling head coach Ashish Nehra को अपने टीम में शामिल कर सकती है। तो दोस्तों आप कितना एक्साइटेड है दो नई टीमों के लिए और आपको क्या लगता है लखनऊ टीम कौन सी और रहने वाले जो तीन प्लेयर जिसको खरीदेगी और अहमदाबाद कौन से तीन प्लेयर को खरीद कर एक खिलाड़ी को कप्तान बनाएगी, वो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.